Hello and welcome back to study time academy. दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपका studytimeacademy के अंदर। Environment mains 365 के अंदर आज हम देखेंगे lecture number third. Lecture number three के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं एक बार फटाफट उसमें नजर मार लेते हैं। आज हम मेनली पॉल्यूशन से रिलेटेड टॉपिक को discuss करेंगे, जैसे कि एयर पॉल्यूशन बहुत बड़ा टॉपिक है और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, इसे हम देखेंगे। Then हम आगे देखेंगे कुछ रैंकिंग्स वगैरह, क्या इम्पैक्ट्स होता है उसके, गवर्नमेंट के कुछ इनिशिएटिव्स देखेंगे, किस तरीके से आप इसका answerwriting लिखें, देखें, आ, साथ में एक हम क्वेश्चंस भी देखेंगे और इसके अंदर आपको इंट्रोडक्शन कैसे लिखना है, बॉडी कैसे लिखना है, कौन-कौन से पॉइंट्स डालने हैं आपको, किस तरीके से कंक्लूजन आपको बनाना है, वो चीज़ें देखेंगे। फ्लाई ऐश मैनेजमेंट का सिस्टम देखेंगे, आ, क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या होता है, डेफिनेशन कैसे आपको लिखना है, कैसे याद करना है, कैसे प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कैसे mains में क्वेश्चन आते हैं, वो चीज़ देखेंगे। Then हम देखेंगे डीकार्बनाइजिंग ट्रांसपोर्ट देखेंगे, इसके बारे में discuss करेंगे। पूरे कॉन्सेप्ट को मैं बहुत ही अच्छी तरीके से आपको क्लियर करूंगा, समझाऊंगा एक एक पॉइंट को। गवर्नमेंट के इनिशिएटिव इसके रिगार्डिंग देखेंगे हम, रोड, रेलवेज और एयरवेज एंड वाटरवेज, सभी वेज के थ्रू हम सारी चीज़ों को देखेंगे। वे फॉरवर्ड के अंदर कितने पॉइंट्स आने चाहिए, किस तरीके से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप छाटेंगे, उन्हें आप लिखेंगे, याद करेंगे, वो सारी चीज़ें देखने वाले हैं। चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर जो हमारा इलेक्ट्रिक व्हीकल है उसे हम, अ, उसकी बात करेंगे। जो हमारा फेम स्कीम है, फेम स्कीम की बात करेंगे, उसके सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करेंगे। तो देखिए आपका environment का पार्ट है, लेकिन इसके अंदर आपकी कुछ स्कीम्स भी कवर हो रही हैं, कंक्लूजन वगैरह हो गई इसके अंदर, एनर्जी की जो इफिशियंसी है, और ये सारी चीज़ों को हम एक एक करके और बहुत ही अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे और याद करने की कोशिश करेंगे। चार्ट की मदद से आपको इस तरीके से चार्ट जो है एग्जाम में बना के आना है। इस तरीके से आप चाहें तो पाई चार्ट बना सकते हैं छोटे वे में, और बहुत सारी चीज़ों को हम इसके अंदर देखने वाले हैं। गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स लिखे हैं, मेनली हमारे गवर्नमेंट के स्टेप्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और इम्पोर्टेंट हो जाता है सभी, अ, इनिशिएटिव हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो करंट अफेयर्स का ये लेक्चर है, स्टैटिक पोर्शन भी इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ों को इंक्लूड किया गया है। बहुत ही रिसर्च और डेवलपमेंट रिसर्च करने के बाद और काफ़ी मेहनत के बाद ये लेक्चर को बनाया जाता है, इसको तैयार किया जाता है, कंटेंट वगैरह को। आपको थोड़ा सा सपोर्ट करना है, लेक्चर को शेयर करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है और सब चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। साथ में ही अगर आप कुछ Contribute करना चाहते हैं तो वेबसाइट में जाके आप वहाँ पे Contribute कर सकते हैं और QR code scan दिया है वहाँ से भी आप Contribute कर सकते हैं।
इस लेक्चर की शुरुआत करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए कि कुछ लोग बोल रहे थे सर लेक्चर्स, अ, जल्दी जल्दी लाइए। तो देखिए ऐसा है कि मैं, अ, जॉब भी कर रहा हूँ, साथ में मेरी जॉब भी चल रही है। इसके साथ में मैं, अ, कोशिश किया, एक इनिशिएटिव रहा है कि जिससे सभी लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन मिल पाए। तो अगर मुझे आप लोगों को सपोर्ट मिला और मुझे लगा कि हाँ, अ, मुझे इसे कंटिन्यू करना चाहिए, तो डेफिनेटली, अ, मैं अपनी जॉब को लेफ्ट करके और आप लोगों के लिए फुल टाइम यहाँ पर एक्सेस कर सकता हूँ। लेकिन उसके लिए थोड़ा सा आप लोगों को सपोर्ट चाहिए। अगर आप लोग चाहते हैं तो आप लोग हमें सपोर्ट कीजिए, जिससे मैं फुल टाइम आप लोगों के लिए कर सकूँ और पर डे के हिसाब से मैं आप लोगों के लिए लेक्चर लेके आ सकूँ और एक क्वालिटी एजुकेशन को प्रमोट कर सकूँ। अ, साथ में मैंने कोशिश की, अ, कोशिश कर रहा हूँ कि 100 डे क्रैश कोर्स लेके आऊँगा, जिसके अंदर सभी इंपॉर्टेंट जो भी स्टैटिक पोर्शन है उसको हम कवर करेंगे, अ, वो जो 2021 के लिए, अ, इम्पोर्टेंट होगा। तो वहाँ स्टैटिक पोर्शन आपका पूरा क्लियर हो जाएगा, उसके अंदर बजट, इकोनॉमिक सर्वे सारी चीज़ें इंक्लूडेड रहेंगी, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा। लेकिन, अ, वो तभी हो पाएगा जब आप लोगों का सपोर्ट बना रहेगा। मुझे ऐसा लगेगा कि हाँ काफ़ी लोग इंटरेस्टेड हैं देखने में और समझने में और सपोर्ट कर रहे हैं, देन हम उस इनिशिएटिव को ज़रूर लेके आएंगे। और इस तरीके से जो भी बुक्स की रीडिंग हो गई और अलग-अलग चीज़ों से किस तरीके से चीज़ों को याद करना है आपको, answer writing सेशन का एक सेशन लेके आऊँगा, एक अलग ही लेक्चर्स लेके आऊँगा जो वीकली में 2 या 3 दिन रखेंगे अपन, और उससे आप लोगों की answer writing इंप्रूवमेंट होगी, आप लोगों को लिखना है, भेजना है, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो ये छोटी सी बात थी। चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर को without any delay. Mains 365 environment class third है, एयर पॉल्यूशन का टॉपिक है। Air pollution in India is a serious health issue. जैसे कि हम जानते हैं एयर पॉल्यूशन से बहुत बड़ा ज़्यादा हेल्थ इशू भी निकल के आता है इंडिया के अंदर। As per the world air quality report, अगर एयर पॉल्यूशन का टॉपिक आपके एग्जाम में आया है तो इस रिपोर्ट का अगर आप मेंशन नहीं करते हैं तो आप समझ जाइए कि आपका एक नंबर जो है डेफिनेटली कट जाएगा, मतलब, अ, एक नंबर आप जो है लेस पाएंगे, ऐसा समझ लीजिए। इसलिए कभी भी एयर पॉल्यूशन का कोई भी टॉपिक आता है आपको डेफिनेटली उसके अंदर एक पॉइंट जरूर लिखना है, वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट। इस रिपोर्ट को जरूर से मेंशन कीजिए आप कि ये रिपोर्ट क्या है, इस रिपोर्ट के क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, इंडिया की रैंकिंग कितनी है। तो यहाँ पे देखिए कि the most polluted cities in the world 21 out of 30 were in India in 2019। 2019 में 21 जो सिटीज़ थी 30 में से वो इंडिया की थी। तो देखिए कितनी बड़ी, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम। हम पी एम 2.5 की बात कर लेते हैं। पी एम 2.5 क्या होता है आप लोगों ने न्यूज़ में सुना होगा, और द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस जो भी आप पढ़ते हैं, जो भी न्यूज़पेपर फॉलो करते हैं, तो डेफिनेटली ये न्यूज़ में देखने को मिला, अ, मिल जाता है कि पी एम 2.5 का लेवल बढ़ गया है, घट गया है, इस तरीके से देखिए। तो it is an atmospheric particulate matter of diameter फ्यूअर देन 2.5 माइक्रोमीटर, जो 2.5 माइक्रोमीटर से कम होते हैं, लेस देन होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, पीएम 2.5। और एक होता है जिसका 10 माइक्रोमीटर होता है, 10 माइक्रोमीटर, अ, जिसका साइज होता है, उसे हम कहते हैं पीएम 10, ठीक है। तो ये दो पार्टिकल्स होते हैं, आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पीएम 2.5 और पीएम 10 दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इसकी वजह से क्या होता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम निकल के आती है, जैसे causes respiratory problem, sorry, and also reduce the visibility, आपकी जो विजिबिलिटी है वो रिड्यूस कर देगी, और बहुत सारे हेल्थ इशू, सेंसिटिव केसेस जो है निकल के आते रहते हैं। थोड़ा सा इस पर एक बार नज़र मार लेते हैं अपन, जैसे कि आप पीएम 2.5 के साइज को ध्यान से देखिए। यहाँ पे ये जो ह्यूमन का हेयर है उसका साइज है 50 टू 17 माइक्रोमीटर। आप सोच लीजिए, आप अंदाज़ा लगाइए, एक ब्रेन में आपकी ये सारी चीज़ें चलती रहनी चाहिए। जब मैं अगर बोल रहा हूँ तो आपकी चीज़ें ब्रेन में चलती रहनी चाहिए कि आपके बालों का साइज़ क्या है, 50 टू 70 माइक्रोमीटर। किसी किसी के मोटे होते हैं, किसी के पतले होते हैं, तो रेंज रख दिया कि 50 टू 17 माइक्रोमीटर का आपका उसका डायमीटर होता है। देन फाइन बीच सैंड, अगर आप एक बहुत छोटा सा सैंड बीच के पास का उठाएंगे, उसका जो साइज होता है वो 19 माइक्रोमीटर होता है। अगर वहीं पे हम बात करते हैं 2.5 माइक्रोमीटर, सोच लीजिए कितना कम है। आप इससे कंपेयर करेंगे तो बहुत ही छोटा, मतलब आप एक तरीके से देख ही नहीं पा रहे हैं, बहुत छोटा है। कंबशन पार्टिकल, जो आग से पार्टिकल से निकलते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड से निकलते हैं, मेटल्स हो गए, उन सब के जो पार्टिकल्स होते हैं उन्हें हम पीएम 2.5 कहते हैं, बहुत छोटे होते हैं। पीएम टेन, पीएम टेन के अंदर कितने पार्टिकल्स आ सकते हैं, टोटल 4 पार्टिकल आ जाते हैं, 2.5, 2.5 के 4 पार्टिकल, that mean total 10 particles. तो पीएम टेन हो गया यहाँ पे, डस्ट, पॉलन, मोल्ड, ये सभी के सभी मिला के क्या हो गया, पीएम टेन, टेन माइक्रोमीटर। क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए, तो आप लोगों को ये पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं फटाफट, आप लोग नजर मार लीजिए। Bangladesh emerge as the most polluted country for PM 2.5 exposure, followed by Pakistan, Mongolia, Afghanistan and India. Bangladesh, Bangladesh जो है नंबर 1 पे है, अ, जबकि मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्री है पीएम 2.5 के लेवल पे। मतलब पीएम 2.5 का जो एक्सपोजर है सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, बांग्लादेश के अंदर। सेकंड नंबर पे India, third number, sorry second number पे पाकिस्तान, थर्ड नंबर पे मंगोलिया, फोर्थ नंबर पे Afghanistan and the fifth number is India. तो फिफ्थ नंबर पे कौन है, हमारी इंडिया है, ये आपको पता होना चाहिए। देन 21 आउट ऑफ, uh, 21 ऑफ 30 सिटीज जो पॉल्यूटेड हमने अभी बात की, जिसमें से इंडिया, इंडिया के अंदर आता है, with Ghaziabad in the national capital region rank the world most polluted. तो दुनिया के सबसे पॉल्यूटेड जो है नेशनल कैपिटल जो रीजन है हमारा, उसके तहत, अ, जो, अ, गाजियाबाद वाला जो रीजन आता है, जो यूपी बॉर्डर से लगता है, तो आप लोगों की रीजन पता ही होगा, तो यहाँ पे, अ, ये चीज़ आ जाती है, ठीक है।
देखिए गाजियाबाद से याद आया कि कुछ लोग जो है बहुत ज़्यादा फेक प्रोफाइल बना रहे हैं studytimeacademy के नाम से। मैंने गूगल में भी सर्च किया वेबसाइट वगैरह का, तो वो हमारी वेबसाइट को उठा के अपने उसमें डाल रहे हैं। वहाँ पे जो लोकेशन आ रही है वो गाज़ियाबाद है, तो आप लोगों को उसको नहीं मानना है। आप लोगों को ठीक है जो लिंक दी है लिंक के थ्रू आपको जाना है और सारी चीज़ों को देखना है और वहीं से PDF वगैरह को डाउनलोड करना है। Indian cities and average exceed World Health Organization, जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा बताया गया था, टारगेट रखा गया था कि पीएम का जो एनुअल 2.5 है एक्सपोजर वो बढ़ चुका है इंडियन सिटीज़ के अंदर 500%। सपोज, अ, रखा जाता है ना कि यार इस लेवल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, पर चलो उस लेवल को तो पार कर गया, कोई बात नहीं, पर उस लेवल को पार कितनी तेज़ी से कर गया है 500%। ये काफ़ी, अ, इंपॉर्टेंट है और काफ़ी कंसर्न वाली चीज़ है कि 500% ज़्यादा पीएम 2.5 इंडिया के अंदर है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। Now most polluted cities in 2019 में एक लिस्ट एक बार नज़र मार लीजिए। गाजियाबाद इंडिया से पहले नंबर पे, सेकंड नंबर पे होटान चाइना से, अ, गुजर, अ, गुजरन, अ, वॉल पाकिस्तान, फिर पाकिस्तान, फिर दिल्ली इंडिया आ जाता है पाँचवें नंबर पे 98.6 पीएम 2.5 माइक्रोग्राम जो है क्यूबिक पर मीटर क्यूब के हिसाब से है ये। तो गुड़गांव इंडिया का, नोएडा हो गया। देखिए इंडिया के कितने ज़्यादा सिटीज सिटीज़ है, तो, अ, टॉप 10 के अंदर ही काफ़ी ज़्यादा सिटीज़ हैं। तो इस तरीके से चीज़ों को आपको याद भी रखना है। क्या कारण होते हैं एयर पोल्यूशन के? देखिए, अ, हमें सब्जेक्टिव में ज़्यादा ध्यान देना है, है ना। फैक्ट प्लस सब्जेक्टिव आपका आंसर क्वालिटी रहेगा। लोग सोचते हैं सिर्फ सब्जेक्टिव होगा, नहीं, सिर्फ सब्जेक्टिव होगा तो नॉर्मली आपको एक एवरेज मार्किंग मिलेगी, लेकिन सब्जेक्टिव के साथ आप अपने आंसर को सपोर्ट करते हैं किससे? फैक्चुअल इंफॉर्मेशन से। अगर जब भी आप फैक्चुअल इंफॉर्मेशन देते हैं that means आपका आंसर सपोर्टिव हो रहा है, तो आपके आंसर को सपोर्ट मिलता है उस फैक्ट से। तो ये जब चीजें आपस में मिलती हैं देन सामने क्या निकल के आ जाता है आपका क्वालिटी आंसर। क्लियर? क्या कारण है, कॉजेस बताइए आप। Emission from the burning of fossil fuels, burning fuels, burning fossil fuels हो गए, इंडस्ट्रियल इमिशन, ये नॉर्मल चीज़ें, व्हीकल, अ, अ, जो व्हीकल्स वगैरह होते हैं उनसे इमिशन निकलता है, petroleum refinery, power plant, normal चीज़ें हैं, बताने की जरूरत नहीं है, आप लोग याद कर लेंगे, एक बार रीड कर लेंगे, PDF को डाउनलोड कर लीजिएगा TELEGRAM GROUP से, या फिर, अ, आप वेबसाइट विजिट करिएगा, नीचे लिंक दी गई है तो वहाँ से आप PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जाइए और PDF को जरूर डाउनलोड कीजिए, इसको प्रिंट निकाल लीजिए, इसको बार बार रिवीजन करिए, याद करिए। Stubble burning, agriculture, pollute, uh, pollution in Delhi NCR region, ये जनरल से चीज़ें हैं जो मैंने लिख दिया है, इसको आपको याद करना है, नॉर्मल चीज़ें हैं। अब जो फैक्ट है वो मैं आपको रिपीट करते हुए नहीं चलूँगा। इंपॉर्टेंट, अ, देखिए, अ, impacts of the air pollution, क्या क्या इंपैक्ट्स होता है, हेल्थ के ऊपर इंपैक्ट्स होता है, जनरली आप लोग लिख देंगे। इकोनॉमी के ऊपर इंपैक्ट होता है, ये मैं आपको अभी समझाता हूँ कैसे। हेल्थ के ऊपर भी पहले बताता हूँ, जैसे centre of science and the environment CSE द्वारा रिसेंट स्टडी हुई है, इसने, अ, बताया कि जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है लोगों के लिए, जो जीने के एक तरीके से लाइफ एक्सपेक्टेंसी है इंडिया में, वो डाउन हो गई है 2.6 ईयर। अ, ऐसा समझ लीजिए कि पहले जो लोग हुआ करते थे, अ, वो 80 ईयर्स, अ, एट अस्सी साल तक जिंदा रहते थे, ठीक है। लेकिन अब क्या हो गया है, पॉल्यूशन की वजह से उनकी जो हेल्थ है वो ख़राब होने लगी, जिसकी वजह से उनकी जो डेथ है वो अर्लियर होने लग गई। दैट मीन्स वो 2.6 ईयर पहले डेथ होने लग गई, एवरेज हम लेके चल रहे हैं यहाँ पे। तो ये कोट कर सकते हैं आप answer writing के अंदर। इकोनॉमी के अंदर बात कर रहे हैं हम कि estimate peak of the economic cost air pollution of the Indian economy more than 150 US जो बिलियन डॉलर है ईयरली आता है। एयर पॉल्यूशन की वजह से पॉल्यूशन रिलेटेड डेथ हो जाती है, सिकनेस आती है, जो, जो भी इस तरीके से जो खर्चा होता है इकोनॉमी के अंदर बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ रहा है। Sources of emission of air pollution, ये चार्ट को याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडस्ट्री से 52%। देखिए ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल रटना है, चीज़ों को रटना नहीं है, बट एक माइंड में होना चाहिए कि किसका सबसे ज़्यादा था। इंडस्ट्री से सबसे ज़्यादा निकल रहा है तो इंडस्ट्री पहले नंबर पे 52%, मतलब मोर देन हाफ, तो 52% याद रख लीजिए। ट्रांसपोर्टेशन से 27% जो पॉल्यूशन निकलता है, और कंज्यूमर कमर्शियल प्रोडक्ट से 8% हो गया, और इस साइड वाले हीटिंग वगैरह से 1%, एग्रीकल्चर से 10% इंपॉर्टेंट हो जाता है, अदर सोर्सेज से 2%। क्लियर? ये सारी चीज़ें याद रखनी है। नाउ Climate change की वजह से global warming, acid rain, depletion, ozone होता है, Climate change हो ही रहा है पॉल्यूशन की वजह से बहुत तेज़ी से। देखने को हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर बहुत अच्छे से discuss किया है Climate change के टॉपिक को, जिन लोगों ने नहीं देखा उसको जरूर जाके देखिए। इम्पैक्ट ऑफ वाइल्ड लाइफ के ऊपर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिलता है, बेचारे जो रहते हैं हैबिटेट उनके प्रॉब्लम में जाते हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो चलिए देख लेते हैं गवर्नमेंट की कुछ initiative to compact air pollution. ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आप चाहें तो एज इट इज़ इसको एक बार रीड करिएगा, पीडीएफ से याद करने की कोशिश कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। कहीं भी पॉल्यूशन से रिलेटेड टॉपिक आएगा आप इसको डायरेक्टली मेंशन कर दीजिए, उसमें कुछ ऐसा रटने वाली चीज़ें नहीं, आपको मैं समझा देता हूँ तुरंत। Notification of national air ambient air quality standard अलग अलग क्रिएट किया गया है। Setting up monitoring network assessment, ambient air quality index वगैरह किया, तैयार किया जाता है। देन क्लीनर गैसेस लेके आए, जैसे कि सीएनजी हो गया, एलपीजी हो गई, ये सारी इथेनॉल ब्लेंडिंग वगैरह हो गया, ये सारी चीज़ें हमने किया। देन हमने air national air quality index release कर रहे हैं, जिससे लोगों की परफॉर्मेंस देखी जाए हर एक स्टेट डिस्ट्रिक्ट की। Then leapfrogging from B S four to B S six, हम बी एस फिफ्थ को जो है जंप कर गए हैं, बी एस फिफ्थ में नहीं आए हैं, बी एस फिफ्थ को जंप करके बी एस सिक्स में डायरेक्ट पहुंच गए हैं, जिससे हमने एफिशिएंसी वगैरह सब चीज़ों की बढ़ा दी है यहाँ पे। फर्स्ट अप्रैल 2020 से ये लॉन्च हो चुका है। Then banning of burning of biomass को बैनिंग हमने बैन लगा दिया है। देन हमने प्रमोशन ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट को हमने प्रमोट, प्रमोट किया है, नेटवर्क क्रिएट किया कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा लोग यूज़ करें, अपना खुद का ट्रांसपोर्ट यूज़ ना करें। ऐसा ना करें कि एक पर्सन जा रहा है और कार लेके जा रहा है, दो किलोमीटर जाना है बट कार लेके जाना है, है ना। लोग आजकल तो मैंने ये भी देखा है लोग जॉगिंग करने जाते हैं तो कार लेके जाते हैं, तो कार लेके जाते हैं फिर वहाँ थोड़ा जॉगिंग करते हैं फिर वो कार से आते हैं। तो क्या मतलब ऐसी आप ये सारी चीज़ें करने से, है ना। थोड़ा सुबह सुबह साइकिलिंग कर लीजिए, आप साइकिल रख लीजिए, तो दो चार किलोमीटर आसपास जाना है तो साइकिल से चले जाइए। बाइसिकल बहुत अच्छा एक आजकल के तो बहुत अच्छी क्वालिटी में आने लग गए हैं, तो आप उसका यूज कीजिए, जो चीज़ें हैं, और कंट्रोल करिए पॉल्यूशन को। Pollution under the control certification की इंपॉर्टेंट हो जाता है सर्टिफिकेशन वगैरह का, ठीक है। Insurance direction under the air prevention control of pollution act 1981 के तहत है। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है जिसको आपको लिखना है। नाउ यहाँ पे कुछ रेगुलेशन भी बनाए गए हैं, जैसे कि ब्रस्टिंग पॉल्यूशन इमिटर, इमिटिंग क्रैकर्स वगैरह, graded response action plan, Delhi identify source wise action various. तो इस सारी चीज़ों को लिखना है आपको। Now it's turn to question beyond the health cost, air pollution can also hurt the economy in the other ways, elucidate in the backdrop of alarming air pollution issue in the country. तो ये आपको आंसर लिखना है इसका। कैसे लिखेंगे? पहले आप इंट्रोडक्शन दीजिए, शॉर्ट में डिफाइन करिए एयर पॉल्यूशन को, ठीक है। इसको आप अटेम्प्ट करिएगा और कोशिश करिएगा सेंड करने के लिए studytime seven one seven at the rate Gmail dot com में आप सेंड कर सकते हैं, मेल करिएगा। छोटे वे में आप इसको डिफाइन करिए पहले किसको, एयर पॉल्यूशन को। Now explain with the facts, जैसे मैं बोला ना फैक्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, how it affect the multiple fronts, जैसे कि मैंने बताया कहाँ कहाँ ये इफेक्ट करता है, Climate change में प्रॉब्लम निकलता है, आपके हेल्थ इशू में प्रॉब्लम आता है, एक एक फैक्ट डाल दीजिए। क्लियर। इकोनॉमी में इम्पैक्ट करता है, 150 बिलियन डॉलर का था, आप फैक्ट डाल दीजिए। इन सारी चीज़ों को डालेंगे तो आंसर जो हो जाएगा बहुत ही क्वालिटी वाला बनेगा, ठीक है। इतना लिख दिया, फिर बॉडी में आएंगे आप। बॉडी में आप क्या लिखेंगे, देखिए explain beyond the health cost, आपने हेल्थ कॉस्ट बता दी स्टार्टिंग में ही। Air pollution can also hurt the economy, जैसे अभी हमने बात की थी इकोनॉमी को भी हर्ट करता है, ठीक है, क्योंकि हेल्थ कॉस्ट तो सभी लोग देखेंगे लेकिन इकोनॉमी लिखना इंपॉर्टेंट हो जाता है। कैसे इन 2018 की जो स्टडी हुई थी, अब ये स्टडी हुई थी इसको आप पुट कर सकते हैं यहाँ पे, हैंसन ल्यूस ऑफ ब्राउन यूनिवर्सिटी के द्वारा, इन्होंने क्या बताया था, air pollution hurt productivity in India labour intensive industries. जो लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज है, सपोज एक एग्जांपल देता हूँ कि ऐसे इंडस्ट्री जहाँ पे बहुत सारे लेबर काम कर रहे हैं, अब उसकी वजह से क्या हुआ कि किसी को हेल्थ प्रॉब्लम आ गई, एयर पॉल्यूशन की वजह से बहुत ज़्यादा एयर पॉल्यूशन है, उसको हेल्थ प्रॉब्लम आ गई, तो जिस हिसाब से जितना काम कर पा रहा था वो आठ घंटे काम कर पा रहा था वो काम कम करेगा, या फिर काम पे जाएगा तो पूरे दिन में उसकी जो एफिशिएंसी है वो जो, जो चटकपन था वो सब उसका कम हो जाएगा, उसकी हेल्थ अच्छी नहीं रहेगी। इस वजह से क्या होगा, इकोनॉमी हर्ट होगी। तो ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो हो गई लेबर इंटेंसिव फार्म जो है बहुत तेज़ी से इम्पैक्ट पड़ेंगे। इसमें आप सपोर्टिव रोल में कुछ आप फैक्ट डाल देंगे, देन आपका आंसर क्वालिटी वाला बन गया।
यहाँ पर इसमें 95, 19% ऑफ लॉस यील्ड्स वगैरह सारी चीज़ें दी गई हैं, एस्टिमेट बताया गया। इसको आप वीट प्रोडक्शन के अंदर प्रॉब्लम जाता है, फार्मर्स को भी प्रॉब्लम जाता है एयर पॉल्यूशन की वजह से, ये सारी चीज़ों को आप यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर आप सॉल्यूशन सजेस्ट करिए, टैकल किस तरीके से किया जाए, उसके सॉल्यूशन वगैरह को बताइए, ये सारी चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट। देन कंक्लूजन में आएंगे यहाँ पर, conclude that India's air pollution policy need to be more systematic, uh, and solution need to be put in a place with a multi-prone approach. तो आप मल्टी प्रोन अप्रोच को लिखेंगे इसके अंदर कि किस तरीके से मल्टी प्रोन अप्रोच इंपॉर्टेंट है अलग-अलग जगह से। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक पर्सन काम कर रहा है, आपको अपने एक लेवल पे भी काम करना होगा, इंडस्ट्री लेवल पे काम करना होगा, स्टेट लेवल पे काम करना होगा, हर एक पर्सन को अपने एक बेसिक लेवल पे भी काम करना होगा, तब हम एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल कर सकते हैं। Clear? Now we are going to discuss fly ash management. Fly ash management में अंदर क्या है, डेफिनेशन। सबसे पहले डेफिनेशन है, इसको लिखिए आप। डेफिनेशन क्या है, it is a by product from burning of coal. Burning of coal से जो बाय प्रोडक्ट आता है उसे हम कहते हैं, clear, in electric power generating plants के अंदर। It is called fly ash because it is transported from combustion chamber by exhaust gases. इसे फ्लाई एशेस क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसे हम ट्रांसपोर्ट करते हैं कंबशन चैम्बर से एग्जॉस्ट गैसेस के अंदर। क्लियर हो गया। आ, इसकी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हैं फ्लाई एश मैनेजमेंट के कंपोजिशन आप देख सकते हैं एक बार, इंपॉर्टेंट नहीं है, याद नहीं करना है आपको। जैसे सिलिकॉन डाइऑक्साइड इसके अंदर रहता है, कैल्शियम ऑक्साइड रहता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड रहता है, फेरिक ऑक्साइड रहता है, तो ये सारी चीज़ें कंपोनेंट्स रहते हैं, एक बार देख सकते हैं। अब इसका यूजेस क्या क्या है, देखिए कि इंपॉर्टेंट, अ, ऐसा इतना खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक बार नज़र मारते चलिए। फ्लाई एश पेलेट्स के रिप्लेस नॉर्मल एग्रीगेट कंक्रीट मिक्सचर को रिप्लेस कर सकता है, और मटेरियल और पोर्टलैंड सीमेंट्स वगैरह की जो आप यूज करते हैं उस सैंड वगैरह के साथ फ्लाई एश का यूज किया जा सकता है स्ट्रक्चरल फील्ड्स के अंदर, सीमेंट क्लीनर प्रोडक्शन के अंदर, स्टेबलाइजेशन ऑफ सॉफ्ट सॉइल के अंदर। तो इस तरीके से इसके बहुत ज़्यादा यूजेस हैं। एग्रीकल्चर के यूज है, soil amendment, fertiliser, cattle feeder, soil stabiliser, इन सब में इसका यूज देखने को मिलता है। डीकार्बनाइजिंग ट्रांसपोर्ट की अगर मैं बात करता हूँ तो डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। डीकार्बनाइजिंग ट्रांसपोर्ट मतलब जो ट्रांसपोर्ट से आपका कार्बन डाइऑक्साइड निकल रहा है उससे हमको क्या करना है, उसको डीकार्बनाइजिंग करना है। ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट का। तो NITI Aayog is in collaboration with International Transport Forum. NITI Aayog International Transport Forum के साथ ज्वाइंटली इस, अ, प्रोग्राम को launch decarbonising transport in India project. इस प्रोजेक्ट के अंदर क्या होगा, हम पहले, अ, डीकार्बनाइजिंग ट्रांसपोर्ट के कॉन्सेप्ट को समझते हैं। हम क्या करने वाले हैं इसके अंदर। Transport emit around 23% of energy related CO2 that feed global warming. Global warming को बढ़ावा देता है CO2, जिसमें से 23% जो है ट्रांसपोर्ट से एमिट होता है एनर्जी।
Without immediate action its share could reach 40% by 2030। तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये 23% जो सी ओ टू रिलीज होता है, अम, ट्रांसपोर्ट सिस्टम से, तो वो बढ़ के 40% हो जाएगा 2030 तक और वो 60% हो सकता है बाय 2050 तक। तो एक बहुत बड़ा कंसर्न है क्योंकि फ्यूचरिस्टिक अप्रोच रखते हुए अब हम कभी भी किसी आंसर को लिखते हैं तो उसके अंदर फ्यूचरिस्टिक एस्पेक्ट आना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप फ्यूचर में काम करने वाले हैं तो आपको बताना होगा कि फ्यूचर में ऐसी प्रॉब्लम आएगी या इस तरीके से कंसर्न आ सकते हैं, तो इसकी सॉल्यूशन है। क्लियर? डीकार्बनाइजेशन मीन्स क्या होता है? Reduction, reducing green house gases emission produce as a result of transport. Transport की वजह से जो green house gases, G H G green house gases जो निकलते हैं उसको हमको क्या करना है, रिड्यूस करना है। Emission release directly during transport जो डायरेक्टली रिलीज होते हैं या फिर due to related activities, for example emission from production of electricity, अगर आप प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी करते हैं उसकी वजह से, पावर गेन की वजह से, एमिशन रिजल्टिंग फ्रॉम मैन्युफैक्चरिंग की वजह से जो, अ, निकलता है या फिर डिस्पोजेबल रिसाइकल करने के अंदर निकलता है व्हीकल्स के अंदर, उसे हम कहते हैं डीकार्बनाइजिंग, मतलब कार्बन की वजह से निकलता है। क्लियर हो गया? तो इसकी, इससे बात की जा रही है डीकार्बनाइजेशन करने की, मतलब इसे कम करने की बात की जा रही है। Now measures to achieve decarbonisation in transport sector. अब कौन-कौन से मेजर्स हम देखेंगे डीकार्बनाइजिंग, अम, के लिए, वो हम देख लेते हैं। Measures to achieve the decarbonisation transport sector के अंदर इमर्जिंग ट्रेंड्स जैसे कि वर्क फ्रॉम होम वगैरह काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है। अगर आप इस चीज़ को पुट कर सकते हैं तो दिखेगा कि हाँ आप लोगों ने, अ, ये करंट की इशू को किस तरीके से पुट किया है। Work from home, e commerce, इन सारी चीज़ों को आप इंक्लूड करिए। ये पुल, पुल पॉलिसीज़ के अंदर आ गया है, ठीक है। मोर एक्सपेंसिव पार्किंग स्पेस वगैरह पुश, आप, अ, जो पार्किंग वगैरह है अगर बड़ी-बड़ी गाड़ी कोई लेके आ रहा है सिंगल सिंगल तो इसको एक्सपेंसिव बना दीजिए। ठीक है, कोई अगर साइकिल वगैरह इस तरीके से कोई आ रहा है, बाइसिकल वगैरह का यूज कर रहा है तो उसके लिए आप फ्री ऑफ कॉस्ट कर दीजिए, तो वो एक बढ़ावा मिलेगा, ठीक है। लोग, अ, इस तरीके से अट्रैक्ट होंगे इन सारी चीज़ों में। ये, अ, रिड्यूस कर सकता है, प्रमोट कर सकता है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वगैरह को। लैंड यूज पॉलिसी जैसे कि वॉकिंग, साइकिलिंग, अभी मैंने आपको पहले ही बताया था, तो उसको बढ़ावा देना है तो ऐसी पॉलिसीज लेके आना है कि वॉकिंग करिए, वॉकिंग डिस्टेंस पे 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी और, अ, पॉल्यूशन भी कम होगा, है ना। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें। इम्प्रूव, इम्प्रूविंग इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाइए, जैसे कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, एस्केलेटर, लिफ्ट, बिल्डिंग इंसुलेशन, ठीक है, हीटिंग, कूलिंग, कोजनरेशन, इन सब में बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होती है और ऐसा देखा जाता है कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है इन सारी चीज़ों की। अगर हम इसे यूज़ ना भी करें तो भी हम अपनी नॉर्मल लाइफ को ईजिली मैनेज कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा यूज़ ना करें। मतलब ऐसा हो रहा है ना कि एस्केलेटर है तो हर आदमी एस्केलेटर से जा रहा है, हर आदमी लिफ्ट का यूज कर रहा है, जिसे ज़रूरत नहीं। आज के यंग जनरेशन की जो पीपल है वो भी यूज करने जा रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को देखना है, आपको समझना है, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें हैं। अब इस तरीके से आपको बना के आना है और इसको ज़रूर लिखना है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप ये लिखते हैं डेफिनेटली आपको हंड्रेड परसेंट आंसर में, अ, नंबर मिलेगा। जैसे डीकार्बनाइजिंग ट्रांसपोर्ट, इसके अंदर हमने लिखा public transport network and less polluting electrical electricity generation, नाम सामने ये लिख दिया क्या, S D G three seven thirteen हमारा कंप्लीट हो रहा है। तो चलिए कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि एस डी जी ट्वेल्व के ट्वेल्व एस डी जी आप लिखिए, और मेनली जो इसमें मेंशन है वो तो आपको लिखना ही है। अब इसके अंदर देखिए public transport, mass rapid transport system, अगर हम इस पर सुधार लाते हैं तो हमारा S D G number one five और टेन जो डायरेक्टली इम्पैक्ट करेगा। रेजिलेंट ट्रांसपोर्ट बनाते हैं थ्रू डेडिकेटेड फ्लाइट कॉरिडोर से, उससे हमारा S D G one two three, sorry one two eight cover होगा। Increase accessibility participation through T O D, then four eight five cover होगा। Then affordable and sustainable transport बनाते हैं तो S D G number eleven cover होगा। तो इस तरीके से चीज़ों को लिंक करके हुए हमको लिखना है। कुछ अदर पॉलिसी से इसको आप रीड कर लीजिएगा। कुछ गवर्नमेंट के इनिशिएटिव हैं जो गवर्नमेंट लेके आई है, जैसे कि ट्रांसपोर्ट सेक्टर के अंदर इनहेंसिंग द पैसेंजर की मोबिलिटी को बढ़ाना, improving logistic freight transport corridor जो अलग-अलग कॉरिडोर बना रही है और जो डिस्टेंस को शॉर्ट करने की बात कर रही हैं, इंक्रीजिंग रेल, रेल का यूज ज़्यादा करिए, एफिशिएंसी को बढ़ाइए, अवेयरनेस को बढ़ाना है, एवरेज स्पीड को बढ़ाना है, इन सारी चीज़ों, raising the average speed, promoting low carbon transport, same time improving the energy security को हमें बढ़ाना है। क्लियर? नो यहाँ पे देखिए रोड, रेलवेज और एयरवेज एंड वाटरवेज चारों लिखे हुए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर इन, आ, आ, क्या-क्या काम किए गए हैं उसको हम एक बार नज़र डाल लेते हैं। देखिए रोडवेज के अंदर इंपॉर्टेंट है, आ, यहाँ पे देखिए नेशनल इलेक्ट्रिकल मोबिलिटी मिशन, हमने मिशन लेके आए national electrical mobility mission and a faster adoption of manufacturing of hybrid and electrical vehicle in India, FAME India. ये स्कीम आपको पता ही होगी। बी एस सिक्स नॉर्म्स, हमने मतलब एक तरीके से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ाने की बात कर रहे हैं। National policy on biofuel, biofuel हम लेके आए दो हज़ार अठारह के अंदर। भारत माला प्रोजेक्ट है, promote the public transport such as metro rail, high tax rate, polluting vehicles के ऊपर हाई टैक्स रेट लगाया जाएगा, ठीक है। हाइड्रोजन फ्यूल जो बेस्ड पब्लिक ट्रांसपोर्ट उसको बढ़ावा देने की बात की जा रही है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है रोडवेज के हमने किए हैं। देन रेलवेज के अंदर हमने क्या अलग-अलग चीज़ें की, रेलवे का हमने इलेक्ट्रिफिकेशन कर दिया, सबसे important railway electrification, improving energy efficiency, locomotive train को बढ़ावा दिया, फिक्स इंस्टॉलेशन, ग्रीन सर्टिफिकेशन मिलना चाहिए फॉर इंस्टॉलेशन ऑफ स्टेशन वगैरह, जैसे एक डेडिकेटेड फ्लाइट कॉरिडोर बने, exploiting renewable source of energy, ठीक है, जो कि renewable source of energy, it is All set to tra-, uh, transform itself into net zero carbon emission. याद रखिएगा net zero carbon emission mass transport network, uh, by 2030 तक हमें चीज़ करना है कि नेट जीरो कार्बन एमिशन यहाँ से निकले, uh, रेलवे से। क्लियर हो गया, 2013 तक का हमारा टारगेट है। एयरवेज से अगर मैं बात करता हूँ, airport authority of India has recently outlined a series of major initiative it has taken to check the depletion of ozone layer. जिससे कि रूट ऑप्टिमाइजेशन करिए, अपग्रेडिंग ऑफ सर्विलेंस इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाना, अपर एयर स्पेस हार्मोनाइजेशन को बढ़ाना, कंटिन्यूस डिसेंट ऑपरेशन को करना, कोलैबोरेशन ENVIRONMENT इनिशिएटिव को, ग्राउंड एफिशिएंसी ENVIRONMENT, अ, प्रोग्राम को, उन सबको करना, ब्लेंड करना, बायोजेट फ्यूल के एक्सपेरिमेंट को निकालना, ये सारी कुछ इंपॉर्टेंट छोटी-छोटी चीज़ें हैं, एक बार आप नज़र मार लीजिएगा। वाटरवेज के अंदर डेवलपमेंट ऑफ नेशनल वाटरवेज वगैरह हो गए, एल एन जी प्रोपेल्ड वेसल्स वगैरह हो गए, तो, अ, ऐसा कुछ खास नहीं है, उसको आप लिख सकते हैं जनरल से। बी फॉरवर्ड के अंदर अगर ये, अ, क्वेश्चन आता है क्या लिखेंगे, mitigate green house gas emission के ऊपर, देन आप इसका एविडेंट इन पॉलिसीज के अंदर की पॉलिसीज के अंदर एन ए पी सी सी, अ, जो पॉलिसी नेशनल एक्शन प्लान हो Climate Change हम इसके अंदर कर रहे हैं, तो ये गवर्नमेंट का एक पॉलिसीज भी आपने पुट कर दिया। देन प्रोएक्टिव, अ, इनिशिएटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाइए। प्रोएक्टिव रहने का मतलब है कि आप फ्यूचर को फ्यूचरिस्टिक होके सोचिए कि कल को इतनी प्रॉब्लम आ सकती है, कल को ट्रांसपोर्ट बहुत तेज़ी से बढ़ सकता है, गाड़ियाँ बहुत तेज़ी से बढ़ सकती हैं, तो उसके लिए ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर पहले से तैयार कर लीजिए, पुल बना लीजिए और रोडवेज लेन को बड़ी कर दीजिए और अलग-अलग शॉर्ट, अ, कॉरिडोर्स बना लीजिए, तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। नाउ हम चलते हैं अब चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की ओर। सो, यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है charging infrastructure for electrical vehicles. देखिए ये एक फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है, ऐसा कह लीजिए कि अभी तो आ ही चुकी है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वगैरह, और आगे जो है इसका ही फ्यूचर है, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके ऊपर क्वेश्चन आने की संभावना बहुत तेज़ी से बढ़ जाती है, क्योंकि आगे इसी के ऊपर काम करना है, इसी के ऊपर वर्क करना है, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको हम पढ़ लेते हैं। National electrical mobility mission N E M M P 2020, याद रखिएगा, it is a national mission document for the ministry of heavy industry and public enterprises, uh, providing the vision of road map for the faster adoption of electric vehicle. जो आपको पता होगा F A M E, faster adoption of electrical vehicle जो आपका स्कीम है फेम, उसके तहत हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल को ज़्यादा से ज़्यादा अडॉप्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, faster adoption and manufacturing, manufacturing करिए, ज़्यादा से ज़्यादा अडॉप्ट करिए हाइब्रिड व्हीकल्स का, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का इंडिया के अंदर। ये हमारा स्कीम है, ये हमारी योजना है। 2015 में इसको लॉन्च किया गया था, manufacturing of hybrid electrical vehicle को बढ़ावा देना, सस्टेनेबिलिटी की ओर हमें बढ़ना।
देखिए इसके अंदर फेज वन के अंदर क्या हुआ था, फेज वन जो स्कीम थी इसके अंदर फेम वन जो कहते हैं हम, इनिशियली लॉन्च हुआ था दो साल के लिए, implement through the focus area क्या था, demand of creation, creation demand की है। देखिए किसी भी चीज़ की अगर डिमांड ही नहीं आएगी तो कैसा होगा, तो उसको लोगों को अवेयर कीजिए, लोगों को दिखाइए, प्रोटोटाइप बनाइए, उसको टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म लेके आइए। पायलट प्रोजेक्ट था, चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए कोई भी चीज़ डिमांड तब होगी जब उसकी सहूलियत आसपास होगी। तो अगर आपके आसपास पेट्रोल पंप है तो आप गाड़ी वाली पेट्रोल वाली गाड़ी ले लेंगे, ठीक है। लेकिन अगर चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं तो आप क्या करेंगे, उसे कहाँ चार्ज करेंगे। तो एक सुटेबल चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Now challenges in setting the effective charging infrastructure in India, क्या क्या चैलेंजेस हैं वो हम देख लेते हैं। चलिए हम बना देते हैं, बनाने में क्या जा रहा है, लेकिन कुछ चैलेंजेस हैं वो देख लेते हैं। लैक ऑफ क्रूशियल रिसोर्सेज, हमारे पास little known reserve of lithium, lithium battery जो होती है इसकी वो लिथियम की बनती है और जो लिथियम है उसका जो रिजर्व है हमारे पास बहुत ही कम है, ठीक है। तो ये बहुत ही बड़ा जो है हमारे पास एक चैलेंज है। अदर जो क्रूशियल कंपोनेंट है जैसे कि nickel, cobalt, battery, credit, graphite, all ये सारी चीज़ें हम क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। तो ये थोड़ा सा हमारे पास एक क्रूशियल रिसोर्स की कमी है। लैक ऑफ स्किल्स की कमी है, क्योंकि टेक्नोलॉजी नहीं है, लोग इतना ज़्यादा अवेयर नहीं है, इसके बारे में इतनी पढ़ाई नहीं हुई, इतना ज़्यादा वो नहीं है हर एक जगह पे, इसलिए इसके ऊपर एक प्रॉब्लम निकल के आती है स्किल्स की कमी। टाइम कंज्यूमिंग है, it still take longer to charge electrical vehicle than it does the refuel the conventional car at the pump. तो अगर आप पेट्रोल भरवाने जाते हैं, डीजल भरवाने जाते हैं, तो आपको बस मुश्किल से पाँच मिनट दस मिनट के अंदर, पाँच मिनट के अंदर, max to max five minute के अंदर आप भरवा लेते हैं। लेकिन अगर आप चार्ज करेंगे तो वो टाइम कंज्यूमिंग रहेगा, वहाँ पे आपको सोचना पड़ेगा। तो यहाँ पे सॉल्यूशन अभी हम देखेंगे सॉल्यूशन क्या क्या है। और तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि disposal of lithium ion batteries, जो बैटरीज खराब हो जाएंगी उसको आप किस तरीके से डिस्पोज करेंगे वो एक बहुत बड़ा कंसर्न है। जो है लगभग बताया जा रहा है कि have thirty percent of the all vehicle जो है इलेक्ट्रिकल जो व्हीकल्स है वो टू थाउजेंड थर्टी तक उनकी बैटरी जो होगी खराब हो जाएंगी। उन बैटरी को किस तरीके से आप चेंज करेंगे, उनको किस तरीके से आप आगे डिस्पोज करेंगे, वो एक बहुत बड़ा कंसर्न है। पावर सप्लाई तो हमने बात ही कर ली है। Reliable access power supply, power supply हमारे पास तेज़ी से बढ़ जाएगी तो हमें फीड करना पड़ेगा चार्जिंग स्टेशन वगैरह को, बहुत ज़्यादा पावर की आ, मतलब हमें ज़रूरत पड़ेगी इलेक्ट्रिसिटी वगैरह की, तो वो चीज़ हम कहाँ से लाएंगे, वो हमारे लिए बहुत बड़ा एक चैलेंज है। तो देखिए ऐसा कह सकते हैं यहाँ पे अगर मैं सॉल्यूशन की बात करूँ तो जनरल से कुछ सॉल्यूशन है जो आप माइंड में रख सकते हैं कि कहीं पे भी अगर इस तरीके से इलेक्ट्रिक व्हीकल वगैरह अगर आप रखते हैं, सपोज आप गए और आपने अपनी जो गाड़ी है वो कहीं पे खड़ी कर दी, तो एक जो आपके पास जो प्लेटफॉर्म है वहीं पे चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए आपके हर एक जगह पे। जैसे अगर आप ऑफिस जा रहे हैं, आप कहीं पे भी काम करने जा रहे हैं, तो वहाँ पे होना चाहिए वो अपने आप चार्ज हो जाए। जब आप निकले तो वो अपने आप एक तरीके से फुल चार्ज रहे। तो घर में भी आप छोटा-छोटा ऐसा क्रिएट कर सकते हैं, ऐसा कुछ सिस्टम हम ला सकते हैं, तो ऐसा कुछ सॉल्यूशन आप दे सकते हैं। कुछ गाइडलाइंस हैं जैसे कि location of the public charging जो बताया गया है वो should be three to three kilometre in the cities होना चाहिए, तीन तीन किलोमीटर के तीन से तीन, मतलब नौ से नौ किलोमीटर के अंदर अंदर होना चाहिए। जैसे एक यहाँ पे हो गया तो एक यहाँ पे, तो ये तीन तीन किलोमीटर के उसमें है, थ्री थ्री जा नाइन। फेज वाइज इंस्टॉलेशन होना चाहिए। नेक्स्ट जो फेज इंस्टॉलेशन होगा वो पाँच साल के अंदर होना चाहिए, जो बड़ी बड़ी सिटीज़ है उनके अंदर। और कैस्टरिंग जो केटरिंग टू हैवी ड्यूटी जो व्हीकल्स है, फास्ट चार्जिंग जो स्टेशन है वो सब क्रिएट करना चाहिए एवरी हंड्रेड किलोमीटर के अंदर, हाईवे वगैरह के अंदर हमें जो फास्ट चार्जिंग स्टेशन है वो बढ़ाना चाहिए। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें मोबाइल भी आ रहे हैं जो फास्ट चार्ज कर देते हैं। इस तरीके से हमें टेक्नोलॉजी का यूज कर करके हमें चीज़ों को यहाँ पे भी यूज करना चाहिए। ईज ऑफ सेटिंग्स को ईज ऑफ सेटिंग्स करिए, आप हर एक जगह पे लोकेट करवाइए, वो सारी चीज़ें हैं। Free to public charging station होती है, कुछ ऐसे चार्जिंग होना चाहिए जो इंडिविजुअल एंटिटी के लिए फ्री होना चाहिए, वो चीज़ कर सकते हैं आप। अब कंक्लूजन में सारी चीज़ें डाल सकते हैं कि हाँ, ये ग्रीन रेवोल्यूशन की तरह एक new age of green revolution है, हमें इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को बढ़ावा देना चाहिए, मैन्युफैक्चरिंग की और हमें और कदम उठाने चाहिए और इन सारी चीज़ों से हम आगे इसको बढ़ावा देना चाहिए। क्लियर? नाउ 2.4 में देखते हैं एनर्जी एफिशिएंसी। देखिए यहाँ पे <clears throat> हमने बात कर दी इंफ्रास्ट्रक्चर की, अब उसी से रिलेटेड है एनर्जी एफिशिएंसी कि एनर्जी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। क्लियर? क्योंकि टेक्नोलॉजी ऐसी बन रही है। एनर्जी कंजर्वेशन एक्ट आया था 2001 के अंदर। नाउ हमने फिर दो चीज़ें सेटअप करी, क्या? BEE, bureau of energy efficiency and the national mission for enhanced energy efficiency N M E E E. ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, इन सबके रोल आपको पढ़ना है एक बार। कुछ इम्पैक्ट देख लेते हैं। Various energy efficiency intervention in India, यहाँ पे बताया गया है adoption of energy efficiency scheme programme to let the overall electricity saving होगी वो 9.39% तक हो सकती है। यहाँ पे बताया गया है कुछ इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रिकल प्लस थर्मल हम अचीव कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ डेटा दिया गया है ट्यून 2.84% और जो कि इसमें हमने टोटल एनर्जी ऑफ सेविंग अचीव किया है वो 2.69% है। क्लियर? जो पैड स्कीम से कंट्रीब्यूट हुआ है 57.72% ऑफ टोटल एनर्जी सेविंग और इंडियन नेशनल रुपीस में ये सारी चीज़ें बताई गई। तो इतना रटने की जरूरत नहीं है, ये बिल्कुल भी, बिल्कुल आप इसको छोड़ सकते हैं, रटने की जरूरत नहीं है, बस कुछ डेटा है, अगर आप चाहें तो इसको यूज कर सकते हैं अपने answer writing के अंदर। वे फॉरवर्ड के अंदर यहाँ पे बता सकते हैं जो करंट स्कीम प्रोग्राम से उनकी क्या रूल्स हैं, और म्यूनिसिपल एग्रीकल्चर के अंदर, ट्रांसपोर्ट के अंदर, स्मार्ट सिटी मोबिलिटी। देखिए स्मार्ट सिटीज बनेगा तो डेफिनेटली इलेक्ट्रिसिटी की जरूरत पड़ेगी, एनर्जी की जरूरत बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगी, तो उसके लिए हमने कुछ गाइडलाइंस निकाली, उन सारी चीज़ों को आप लिख सकते हैं। B develop the national strategy plan unlocking the national energy efficiency potential. उन्नति जो पोर्टल है उसको आप एक बार देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अब देखिए ये एक छोटा सा चार्ट है, इस तरीके से आप चार्ट बना सकते हैं ऐसे इस तरीके से करते हुए, और यहाँ पे बता सकते हैं किस तरीके से एनर्जी, टोटल एनर्जी से सेविंग है और टोटल एनर्जी जो कंजप्शन है वो दोनों किस तरीके से साथ बाय साथ चल रहा है, दोनों बढ़ रहा है, मतलब कंजप्शन भी बढ़ रहा है और सेविंग भी, मतलब एक तरीके से क्लियर हो गया। तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे बता सकते हैं। <clears throat> देखिए और सेक्टर वाइज एनर्जी का एनालिसिस अगर हमने किया तो यहाँ पे देखिए इंडस्ट्री में ज़रूरत कितनी है सबसे ज़्यादा, डोमेस्टिक में फिर सेकंड नंबर पे आ जाता है, थर्ड नंबर पे एग्रीकल्चर है, फोर्थ नंबर पे म्यूनिसिपैलिटी वगैरह की ज़रूरत हो जाती है, और फिफ्थ नंबर पे ट्रांसपोर्ट हो जाता है, और सिक्स नंबर पे हमारा कमर्शियल यूज हो जाता है। तो सबसे ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत कहाँ पड़ती है, इंडस्ट्री के अंदर। डोमेस्टिक यूज हम काफ़ी करते हैं, तो अगर हम डोमेस्टिक यूज को कंट्रोल कर लेते हैं, ठीक है, अगर हम इसको कंट्रोल कर लेते हैं डोमेस्टिक यूज को, तो हम बहुत बड़े हिस्से को कंट्रोल कर सकते हैं। Then again अगर हम इंडस्ट्री यूज को कंट्रोल कर लेते हैं देन डेफिनेटली हम एक बहुत बड़े हिस्से को कंट्रोल कर सकते हैं। यही हमारा आगे का टारगेट्स है। नेट जीरो बिल्डिंग और डिस्ट्रिक्ट कूलिंग हो गया, smart meter, internet of things. पिछले वाले लेक्चर्स में हमने बहुत सारी चीज़ इस तरीके से मैंने आपको बताया था कि कुछ एग्जांपल्स देके कुछ कंट्रीज के अंदर चीज़ हो रहा है कि बहुत सारे बिल्डिंग्स हैं, या सपोज आपकी कॉलोनी है तो वहाँ पे एक बीच में एक पॉइंट बता, बना देंगे, स्क्वायर पॉइंट करके या फिर सर्कल पॉइंट करके, तो उसमें पानी भी बच जाएगा। तो उससे क्या होगा, एक जो बाढ़ उड़ाने की संभावना होती है वो कम हो जाएगी। दूसरी बात, अगर उसमें पानी रहेगा तो उस पानी का वाटर का यूज कर सकते हैं। सेकंड, वो कूलिंग इफेक्ट आपके पूरे जो एरिया है, कुछ छोटा सा एरिया, उस छोटे से एरिया में कूलिंग इफेक्ट बरकरार रखेगा। उसकी वजह से क्या होगा, आप फैन कम चलाएंगे, आप एसी कम चलाएंगे, तो उसकी वजह से ये हम इलेक्ट्रिसिटी और एनर्जी में कंट्रोल देखने को मिलेगा। तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स है, आप चाहें तो यूज कर सकते हैं कि डिस्ट्रिक्ट कूलिंग जैसा एक कॉन्सेप्ट लेके आइए, हर एक कम से कम कॉलोनी कॉलोनी के अंदर एक इस तरीके से पॉइंट वाला सिस्टम जरूर होना चाहिए, तो वो एक मल्टीपल वे से आपको हेल्प करेगा। मैनेजिंग एग्रीकल्चर इमिशन, अब जो एग्रीकल्चर से इमिशन निकलता है उसको हम कैसे मैनेज करेंगे। रिसेंटली जो हुआ है ग्रीन एजी जो प्रोजेक्ट है लॉन्च किया है यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, उसे हम देख लेते हैं। पहले तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि agriculture emission in India contribution, अगर हम बात करता हूँ एग्रीकल्चर एंड लाइव स्टोर जो कंट्रीब्यूट करता है 18% of gross national green house gases emission, मतलब जो ग्रीन हाउस गैस जो इमिट होती है उनमें से 18% जो इमिट होती है वो कहाँ से आती है, एग्रीकल्चर से आती है। क्लियर।
अब ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट के अंदर हम क्या करेंगे, हमारा जो एम रहेगा at least one zero four zero seven zero, that means hectare of farms under the sustainable land हमें बनाना है। 49 मिलियन कार्बन डाइऑक्साइड को इक्विवेलेंट टू इस तरीके से हमें यहाँ पे क्रिएट करना है, पेड़ पौधे लगाने हैं और लैंड यूज को बढ़ाना है। जो बंजर भूमि है उसे हमें उपजाऊ बनाना है, वहाँ पे पेड़ पौधे लगाने हैं जिससे ग्रीन एरिया ज़्यादा ग्रीन कवर तेजी से बढ़े। प्रोजेक्ट जो है इंप्लीमेंट कर, किया जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, मिजोरम, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उड़ीसा एंड उत्तराखंड। ये ये जो स्टेट इनके नाम आपको याद रखने काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। It is funded by global environment facility. तीन चीज याद रखना है, कितना एरिया हो गया, कितने हमने टारगेट रखा है कार्बन डाइऑक्साइड का बनाने का, देन कौन कौन से स्टेट है जहां पे इंप्लीमेंट होगा और किसके द्वारा फंड किया जाएगा, जीईएफ ग्लोबल एनवायरनमेंट फैसिलिटी के द्वारा। डायग्राम देख सकते हैं, इस तरीके से लिख सकते हैं, ये सी एच फोर निकाल रहा है एनिमल, ठीक है, यहाँ से N two O plus C H four निकाल रहा है मैनुअल मैनेजमेंट की वजह से, ठीक है, सोइल इनडायरेक्ट एमिशन, ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। Energy use, irrigation usually highly inefficient water pump, water pump का यूज होता है, अकाउंट 70% होता है एनर्जी कंजप्शन इन एग्रीकल्चर। तो एग्रीकल्चर के अंदर जो भी इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम होती है, जो भी एनर्जी कंज्यूम होती है, उसमें 70% जो है वाटर पंप वगैरह के अंदर यूज होता है। तो हम आ, क्या ऐसा की चीज़ें कर सकते हैं, ऐसी चीज़ें कि वहाँ का वहीं यूज हो जाए, ये सोलर वाटर पंप वगैरह हम क्रिएट कर सकते हैं जिसकी सोलर एनर्जी से वो वाटर पंप वहीं का वहीं यूज करे और अपनी इलेक्ट्रिसिटी को खुद ही यूज कर ले, खुद ही बनाए और खुद ही यूज करे। क्लियर। पॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, अगर मैं बात करता हूं तो short lived climate pollutant S L C P बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ब्लैक कार्बन मटेरियल हो गया, P M ten, P M two point five are generated due to burning of stubbles. Stubbles वगैरह की बर्निंग से निकलते हैं, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है, ये सब हम जानते हैं। थ्रेटन एक्वेटिक इकोसिस्टम अभी हमने स्टार्टिंग में पढ़ा ही है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। Now challenges to reduce the agriculture emission क्या है चैलेंजेस हमारे पास, क्यों हम इसको कम नहीं कर सकते, क्योंकि अनफेयर गवर्नमेंट की पॉलिसीज है। अब आप बोलेंगे सर ये अनफेयर गवर्नमेंट की पॉलिसीज कैसे हो सकती हैं? डेफिनेटली देखिए, कुछ गवर्नमेंट की पॉलिसीज क्या कर रहे हैं कि आप आ, ऐसा कि कैटल रियरिंग को बढ़ावा दे रही है, इस सारी चीज़ों को डेफिनेटली देना भी चाहिए, लेकिन उसकी वजह से एक नेगेटिव चीज़ देखने को मिलती है। यूरिया वगैरह आप यूज करिए और इस तरीके से बहुत सारी ऐसे प्रोजेक्ट चीज़ें हैं, पॉलिसीज हैं, अगर आप पढ़ेंगे तो बस आपको अनफेयर गवर्नमेंट पॉलिसीज बस इसको फिट कर देना। हाई पॉपुलेशन डिमांड है, हाई पॉपुलेशन हो रही है, डिमांड तेजी से बढ़ रही है, जिसकी वजह से सारी चीज़ें बढ़ रही हैं। पुअर नॉलेज, कुछ लोगों को नॉलेज ही नहीं, कुछ फार्मर्स इनको नॉलेज ही नहीं है, अपने लैंड की नॉलेज नहीं है कि उनको कैसे यूज करना चाहिए, कौन सी हमें फसल वहाँ पे शो करना चाहिए, कौन सा किस तरीके से उसको मैनेज किया करना चाहिए, कितना फर्टिलाइजर यूज करना चाहिए, वो अंधाधुंध चीज़ों को यूज करते हैं किसी भी तरीके से, तो उसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलता है। पुअर एग्रोटेक एडवांसमेंट कि जो टेक्नोलॉजी है वो अभी तक हमारे फार्म्स तक नहीं पहुंची। जो बड़े-बड़े फार्म, अ, लेबर्स हैं वो तो यूज कर रहे हैं, लेकिन हमारे इंडिया के अंदर जो स्मॉल फार्मर्स हैं वो एक बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पे हैं। तो स्मॉल जो फार्मर्स हैं उनके पास जो टेक्नोलॉजी है वो नहीं पहुंच पाई है ये किस तरीके से, तो वो क्या करते हैं, स्टबल बर्निंग कर देते हैं, ठीक है। जब इस तरीके की चीज़ें करेंगे तो ऑब्वियस बात है पॉल्यूशन बहुत तेजी से बढ़ेगा। इसलिए ज़रूरत है कि एक छोटे से छोटे फार्मर्स के पास भी हमारी नई से नई टेक्नोलॉजी को वहाँ तक हम पहुँचाएं। तो ये सारी चीज़ों को आप अपने कंक्लूजन में लिखेंगे। Now annual green house gas emission by sector, sector wise annual जो है यहाँ पे लिखा हुआ गया है कितना ग्रीन हाउस गैस इमिट होता है, एक बार आप नजर मारिए। इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस के अंदर 15.9% है, power station 25.6%, waste and disposable treatment 3.6%, इस तरीके से सारी इंपॉर्टेंट चीजों को आप देख सकते हैं। नो यहाँ पे CO2 जो इमिशन हो रहा है वो किस तरीके से हो रहा है, 72% ऑफ टोटल है, मीथेन 20% ऑफ टोटल है and nitrous oxide 5% of total. That mean CO2 सबसे ज़्यादा है और उसके सेक्टर वाइज भी यहाँ पे दिए गए हैं, तो आप एक बार जरूर इसको नज़र मारिएगा कि CO2 सबसे ज़्यादा कहाँ से निकल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे बताया गया है, अ, इंडस्ट्री, जैसे कि आप मैं बता दूँ होता हूँ रेड वाला मतलब पावर स्टेशन से सबसे ज़्यादा निकल रहा है। तो इस तरीके से आप सेक्टर वाइज भी देख सकते हैं। अब कुछ स्टेप्स है जो गवर्नमेंट ने लिए हैं उसको हम देख लेते हैं, जैसे कि mandatory neem coating of urea since 2015 to reduce nitrous oxide. That means हमने किस पे टारगेट किया है, नाइट्रस ऑक्साइड पे हमने टारगेट किया, नाइट्रस ऑक्साइड इस पे टारगेट किया। तो नाइट्रस ऑक्साइड नीम कोटिंग वैसे यूरिया के अंदर नीम कोटिंग हो जिसकी वजह से नाइट्रस ऑक्साइड कम होगा। Clear. India national mission for sustainable agriculture among the NAPCC mission aims to tackle the agriculture emission, enhance food security को बढ़ावा देने की बात की जा रही है इसके अंदर। क्लाइमेट रेजिलिएंट एग्रीकल्चर बनाने की बात की जा रही है, बहुत सारे इंपॉर्टेंट हमने इसके अंदर पॉइंट्स रखे गए हैं, जैसे कि GDP up to 35% by 2030 compare to 2005 level के अंदर। यूएनएफसीसी का ये, अ, टू रिड्यूस इमिशन का टारगेट है। सॉइल हेल्थ कार्ड बनाए जा रहे हैं जिसमें आपको पता चलेगा कि किस, अ, किस सॉइल के अंदर कौन सी, अ, जो फसल है वो ज़्यादा उपजाऊ है, उसके अंदर कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है और कौन से न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत नहीं है, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंडिया, इंडिया ने जो इंस्टॉल किया है तो यहाँ पे 2 लाख सोलर वाटर पंप, जो कि अभी मैंने आपसे ऊपर डिस्कस किया था कि आप वाटर पंप के ऊपर बहुत ज़्यादा हम, अ, मतलब एक तरीके से यूज हो रही इलेक्ट्रिसिटी, फार्मिंग के अंदर, तो वहाँ पे आप सोलर वाटर पंप बना दीजिए, वो हमने किया भी है। अनदर 2.5 मिलियन जो है प्लान किया जा रहा है रिड्यूस इमिशन के लिए एनर्जी यूज इन एग्रीकल्चर। तो यही था आज के लेक्चर में। Thank you very much for the discussion. Support us so we can support you. If this video increase your knowledge and help in your preparation, please support us by contributing और scan this QR code in PayTM और एनी UPI ऐप। किसी भी ऐप की मदद से आप हमें CONTRIBUTE कर सकते हैं, या फिर ये देखिए नीचे आपको UPI ID लिखी हुई है 8602150751 at the rate okay biz access. तो यहाँ पे आप CONTRIBUTE कीजिए और जिस तरीके से आपको सपोर्ट मिलेगा डेफिनेटली मुझे अगर समझ में आता है तो मैं बिल्कुल जॉब छोड़ के आप लोगों के लिए फुल टाइम, अ, आपको इन्वेस्ट करूंगा, पूरा टाइम दूंगा और डेली 1 से 2 लेक्चर आएंगे और आपको हेल्प मिलेगी फ्री ऑफ कॉस्ट में। आपको answer writing प्रीलिम्स के लिए, MAINS के लिए और, अ, MCQ और हो सकेगा तो फ्यूचर में हम न्यूज़पेपर डिस्कशन और इस तरीके से जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सबको हम डिस्कस करेंगे और करेंगे। So thank you very much for the discussion.